Good morning students. So, how are you all? आज हम लोग छोटी की मात्रा सीखने वले हैं. ठीक है ना? छोटी से क्या होता है? इमली. कुन सा पेज नंबर है? पेज नंबर 8. अब तो आपने 1 to 10 लेंग कर लिए तो आपको पता जोना चाहिए न यह कुन सा पेज नंबर है? सबसे पहले आपको क्या करने है? ट्रेसिंग करो तब आपको प्रोपली यह सब चोटे-चोटे लिख्यों में आपका यह टू लाइन से बहार नहीं निकलना चे लेटा. ग को छोटी की मात्रा गी, अने को छोटी की मात्रा अनि, जे को छोटी की मात्रा जी, जे को छोटी की मात्रा जी, जे को छोटी की मात्रा जी, यंको छोटी की मात्रा जी, तो को छोटी की मात्रा टी, ठो को छोटी की मात्रा ठी, डो को छोटी की मात्रा दी, ध को छोटी की मात्रा धी, अने को छोटी की मात्रा अनी, त को छोटी की मात्रा धी, ध को छोटी की मात्रा धी, न को छोटी की मात्रा नी, प को छोटी की मात्रा पी, फ को छोटी की मात्रा फी, ब को छोटी की मात्रा भी, और ब को छोटी की मात्रा भी, म को छोटी की मात्रा मी य को छोटी की मात्रा य र को छोटी की मात्रा री ल को छोटी की मात्रा ली व को छोटी की मात्रा वी श को छोटी की मात्रा सी अभी ये सब में देखो छोटा जो ई होता है उसकी मात्रा कुन से साइड होती है लेफ्ट एंड साइड होती है आपको सबके लेफ्ट एंड साइड मात्रा लगानी है और वो देखो श को शोटी की मात्रा शी छोटी की मात्रा स्पीड में हम लोग बोल रहे न स को शोटी की मात्रा सी ह को शोटी की मात्रा ही फिर ये लंक ये आपको नहीं एडिकर नहीं क्लास्वक में चा से चत्रिय को चोटी की मात्रा ची त्र को चोटी की मात्रा त्री य को चोटी की मात्रा गी और श्र को चोटी की मात्रा श्री ठीक है? ये सब आपको टू टाइम औरल करना है पहले पूरा tracing करके फिर ये one line में लिखने हैं ठीक है अभी words मतलग शब्दार रवी रथवाला और व को छोटी की मत्रा रवी ज को छोटी की मत्रा जी रा फ जी रा की को छोटी की मत्रा की सा न सा को कुण सी मत्रा है आ की मत्रा है ड को आ की मत्रा को छोटी की मत्रा तो ड की या और ये को आ की मत्रा तो ड की या को छोटी की मत्रा शर से शर्बत म को छोटी की मत्रा और शर से शर्बत किश मिश ठीक है अभी आपको ये पहले tracing लिखना है फिर ये two lines में लिखना है one and two ये जो बीच वाली lines है इसमें आपको न नहीं लिखने कुछ में तो रवी जिराफ किशान डाकिया किसमेस भी नेक्स्ट कवी व को छोटी की मत्रा कवी यह रवी और कवी सेम है ना स्रिफ र में र आता है आगे और कव में कवी प्रोनौशेशन दोनों का आप बोल सकते हो राइमिंग वर्स रवी कवी तिलक त को छो कि मत्रा नी श को आ की मत्रा और न नी श न त किया त फिर क को छोटी की मत्रा फिर यह को आ की मत्रा त किया मतला पिलू अ भी मान अ भी मान अ भा को छोटी की मत्रा भी म को आ की मत्रा और न अ भी मान अ प्राउड फिल करना ग को ई की मत्रा गी ल को आ की मत्रा श कि रण कि रण को छोटी की मत्रा कि रण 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 कि र अभी देखो रवी मतलब सन का नेम होता है जिराफ किशान ये देखो डाकिया का भी पिक्चर दिया हो है मतलब पॉस्ट्वेन और किश्मेस आप खाते हो ब्राउन कलर की और ब्लेक कलर की कवी मतलब पॉइट तिलक मतलब जो रेड गलर के कुमकुम से लगाते हो ना मंदिर टोटब जाते हो तो तिलक निशान मतलब साइन तक्किया मतलब पिलोख अभी मान मतलब प्राउड फिईल करना और गिलसे इन अब ग्लास बोलते हो ना उसको बंदी में ग्लास बुलते हो कीरन मतलब सनलाइट सितार यह आपका सितार जो है वह उसे म्यूजिक आप लोगों ने सितार अभी पिक्चर में आपको इसाथ शेयर करोंगी सितार किसको बोलते हैं नियमित अरेगिलर परिचे मतलब इंट्रोडक्शन ठीक है तो आपको पहले रीडिंग करने है प्रोपली प्रेसिंग करने है और टू लाइन्स में लिखने है पढ़ो डाकिया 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 डाक लाया देखो किस-किस में आकी मतर है पहले ड में आकी मतर है की में छोटी क एक मात्र है तो श प्रोनाउस करना है वोगों किये न ला उकमात्र है तो इक क्या साउंब आईगा ची फिर श पको एक चीजित, classwork में लिखने हैं सबसे पहले date and classwork heading य की मात्रा से कः से गयां तक लिखो फिर यह जो कःखा आपको properly learn है कः से कभूतर इसको छोटी की मात्रा की फिसे सब letters को आपको छोटी की मात्रा लगा कि लिप प्रोनाउंस करते-करते आपको लिखने ठीक है? फिर यह सारे वर्ड्स लिखने रवी, जीराफ और जैसे इसके बाद में वह ने वन लाइन लिव की है तो यह अल्सो है फिर आपको शब्दार्थ हैडिंग लिखने है रवी, जीराफ, किशान, दाकिया, किश्मीज, और कवी फिर इस लाइन रोगर के नेक्स्ट सेवन, तिलग, निशान, तकिया, अभिमान, गिलास, किरन सितार, नियमित, और परिचे ठीक है, वन टाइम पुरा टेक्स्ट बुक में लिख लेना है फिर ये क्लास बुक में और ओरल करके इन सब का प्रेक्टिस करना है All the best, do well